हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं how to grow business. हम ऐसा क्या करें कि हम अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जा सकें और तेजी से ग्रो कर सकें। ध्यान रखिएगा, दुनिया का हर बिजनेस जिस बात पर निर्भर करता है वो बात है सेल्स। अगर हम सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा पाएंगे तो हम आसानी से अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पर ले जा पाएंगे। तो आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। उसके लिए सबसे पहला जो स्टेप है ना, वो क्या है? Redefine your position. अभी प्रॉब्लम क्या है कि बिजनेस ओनर को ये पता ही नहीं है कि बिजनेस में अपनी पोजीशन को कैसे डिफाइन करे ताकि वो अपने सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सके। पोजीशन रिडिफाइनिंग का मतलब क्या है कि हम किस तरह के क्लाइंट्स के लिए काम करना चाह रहे हैं। हम चारों तरफ हाथ पैर ना मारें, हमें पता हो कि हमारा बायर कौन है, किसकी पेइंग कैपेसिटी है, किसके लिए वो पर्टिकुलर बना है प्रोडक्ट, और उस प्रोडक्ट को खरीदने की क्षमता किस व्यक्ति के अंदर है। इसीलिए हमें क्या करना है? Redefine your position. सबसे पहले अपनी पोजीशन को रीडिफाइन करना है अपने बिजनेस में, अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज को लेकर अपनी पोजीशन को फिक्स करना है। सबसे पहले क्या काम करना है? Simplify your business model. अभी प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारे लोगों का जो बिजनेस मॉडल ना वो इतना टिपिकल है कि कंज्यूमर उस बिजनेस मॉडल को समझ ही नहीं पाता। आप देखिए, कई बार आप किसी कंपनी को फ्रेंचाइजी के लिए, डीलरशिप के लिए या आ, उनके साथ बिजनेस पार्टनरशिप करने के लिए कॉल करते हैं तो वो इतना टिपिकल मॉडल बताते हैं कि मॉडल ही समझ में नहीं आता। ध्यान रखिए, बी टू बी बिजनेस में फ्रेंचाइजी डेवलप करना, सेल्स वॉल्यूम बढ़ाना, बिजनेस का नेटवर्क बनाना भी बहुत सिंप्लीफाइड होना चाहिए। जितना बेहतर सिंप्लीफाइड आपका बिजनेस मॉडल होगा ना, उतना आसानी से लोग आपके बिजनेस मॉडल को समझेंगे और आपके साथ जुड़कर आसानी से आपके सेल्स वॉल्यूम को बढ़ाते हुए आपके बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएंगे। दूसरा क्या है? माइक्रो निश पोजिशनिंग। आप ना क्या करते हैं कि हम एक प्रोडक्ट या सर्विस को बेचने के लिए ना चारों तरफ हाथ पैर मारते हैं। हमें चारों तरफ हाथ पैर नहीं मारने, हमें क्या करना है, अपने बिजनेस में अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस को लेकर अपने निश को सिलेक्ट करना है कि हम किस तरह की क्वालिटी के लोगों के लिए, किस तरह की एबिलिटी के लोगों के लिए, किस तरह की फाइनेंशियल पावर वाले लोगों के लिए अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को ऑफर कर रहे हैं। और जो आपका प्रोडक्ट या सर्विसेज का डिलीवरी स्टाइल है उसको भी सिंप्लीफाई करना है। जितना बेहतर आसान बिजनेस मॉडल होगा, जितना ज़्यादा सिलेक्टेड आपका क्लाइंट होगा कि भाई मैं इस तरह के क्लाइंट्स के लिए प्रोडक्ट्स बनाता हूं, और जितना ज़्यादा आपका डिलीवरी मेथड सिंपल होगा, उतनी आसानी से आप अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल तक ले जा पाएंगे, ग्रो कर पाएंगे, सेल्स बढ़ा पाएंगे। हमें फॉलो करने हैं कुछ steps. Number one, sales support system हमारा बहुत बेहतर होना चाहिए। अभी सेल्स सपोर्ट सिस्टम के सारे स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूं। उसके अलावा सेल कन्वर्जन सिस्टम हमारा बहुत बेहतर होना चाहिए। देखिए, सेल्स की टीम को जब तक आप सेल्स से रिलेटेड सपोर्ट नहीं देंगे तब तक सेल्स की टीम प्रॉपर परफॉर्म नहीं करेगी। प्रॉपर परफॉर्म नहीं करेगी तो कन्वर्जन जो है वो सेल्स का वो भी बेहतर नहीं होगा। और सेल्स मैनेजमेंट स्टाइल जो है ना आपका सिस्टम, वो भी बहुत बेहतर होना चाहिए ताकि आप सेल्स की लीड्स को लीड से लेकर कन्वर्जन तक और कन्वर्जन से लेकर आफ्टर सेल तक और आफ्टर सेल से लेकर रेफरल जनरेशन तक और रेफरल जनरेशन से लेकर बार बार रेकरिंग बिजनेस मॉडल पर काम करने तक अगर आप काम नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आप पीछे रह जाएंगे। इसलिए सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए हमें सेल्स सपोर्ट सिस्टम पर, सेल कन्वर्जन पर और सेल्स के मैनेजमेंट पर, सभी पर काम करना है। तो बात करते हैं सबसे पहले हम सेल सपोर्ट सिस्टम के बारे में। सेल सपोर्ट सिस्टम का मतलब क्या है कि सेल्स की टीम का जो रिक्रूटमेंट होना वो इतना बेहतर हो कि आपके द्वारा अपॉइंट किए हुए सेल्स एग्जीक्यूटिव्स इंडिपेंडेंटली अपने बिजनेस में ठीक तरीके से सेल कर पाएं। उसके लिए जरूरत क्या है? उनके लिए होना चाहिए एक्सपीरियंस सेल्स प्रोफाइल। आपका जो सेल्स प्रोफाइल है ना वो एक्सपीरियंस लोगों का होना चाहिए। जिसके अंदर क्या चाहिए सबसे इंपॉर्टेंट है, गुड कम्युनिकेशन स्किल। आपकी सेल्स टीम की कम्युनिकेशन इतनी बेहतर होनी चाहिए कि वो ठीक तरीके से कंज्यूमर से कम्युनिकेट कर सके, उनकी जरूरत को समझ समझ सके, उनकी बात को समझ सके और उनकी जरूरत के हिसाब से प्रोडक्ट या सर्विस को ऑफर कर सके। उसके बाद कस्टमर हैंडलिंग स्किल्स बहुत बेहतर होनी चाहिए। कई बार क्या होता है, लीड तो हमने बहुत जनरेट कर ली, पर जो हमारी सेल्स टीम है वो कस्टमर की हैंडलिंग ही नहीं कर पाती। मतलब ठीक तरीके से कम्युनिकेशन के साथ साथ उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो मैनेजमेंट नहीं संभाल पाते। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सेल्स ट्रैक रिकॉर्ड, आपको जब हम सेल्स टीम जब डेवलप करते हैं ना तो सेल्स टीम के अंदर एक खासियत ये भी होनी चाहिए कि उनके पास ये एबिलिटी हो कि वो अपने सेल्स के ट्रैक रिकॉर्ड को भी बना पाएं। अब ट्रैक रिकॉर्ड का मतलब क्या है? आपकी हॉट लीड है, वार्म लीड है, कोल्ड लीड है, उसमें से किसका कन्वर्जन हुआ है, कौन फॉलोअप में चल रहा है, कौन अभी थोड़ा डिले कर रहा है, कौन आपकी कॉल को पिक नहीं कर रहा है, सारा का सारा ट्रैक रिकॉर्ड उनके पास होना चाहिए। और साथ साथ जब आप सेल्स के रिकॉर्ड को ट्रैक करें तो ऑब्जेक्शन हैंडलिंग स्किल्स भी उस सेल टीम के अंदर होनी चाहिए जो सेल्स टीम के लोग आपके परफॉर्म करने वाले हैं। इसीलिए जब आप भी रिक्रूटमेंट करें तो उस रिक्रूटमेंट में ये सारे पॉइंट जरूर देखें। सेल्स ट्रेनिंग प्रोसेस बहुत सिंपल होना चाहिए। अभी क्या होता है, हम नई की नई टीम को रिक्रूट तो कर लेते हैं, लेकिन वो टीम वैसे परफॉर्म नहीं कर पाती जैसे उसको परफॉर्म करना चाहिए। क्यों? क्योंकि उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं हुई। एक सेल्स एक्सपर्ट सेल्स में तो एक्सपर्ट है, पर आपके प्रोडक्ट, आपके सर्विसेज से रिलेटेड इंफॉर्मेशन उसके पास नहीं है। तो जब तक वो आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज को लेकर ट्रेन नहीं होगा तब तक वो अच्छा रिजल्ट भी नहीं देगा। उसके लिए हमें करना क्या है, जब भी आप अपनी सेल्स टीम को ट्रेनिंग दें तो उसका जो रिकॉर्ड है ना, कंटेंट, वो वीडियो रिकॉर्ड जरूर करें, क्योंकि एक बार जब आपने सेल्स टीम बनाई है तो आप उसको प्रॉपरली ट्रेन कर रहे हैं, लेकिन अगर वो ट्रेनिंग देने के बाद वो स्टाफ आगे और लोगों को ट्रेन ना कर पाए तो आसानी से आप अपने बिजनेस को डेवलप नहीं कर पाएंगे, या हर बार आपको अपनी सेल्स टीम को दोबारा से ट्रेन करना पड़े तो ये भी एक समय की एक तरह से बहुत बड़ी लीकेज है। तो आपको करना क्या है, जब भी आप फर्स्ट टाइम अपनी सेल्स टीम को ट्रेन करें तो पूरे रिकॉर्डेड वीडियो बना लें और आने वाली नई टीम को वो रिकॉर्डेड वीडियो शेयर करें कि आप ये वीडियो देखिए, इससे सीखिए, समझिए, कोई क्वेश्चन क्वेरी होगा तो बाद में हम सॉल्व करेंगे। उसके अलावा कस्टमर प्रोस्पेक्टिंग में वो लोग एक्सपर्ट होने चाहिए। मतलब हमने उनको रॉ डेटा दे दिया कि ये वो लीड है जो लोग हमारे प्रोडक्ट के लिए इंटरेस्ट शो कर रहे हैं, सर्विसेज के लिए इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। अगर वो ठीक तरीके से प्रोस्पेक्टिंग ही नहीं कर पाएंगे कि कौन अभी लेने वाला है, कौन बाद में लेने वाला है, कौन डिले करने वाला है, कौन मना करने वाला है, तब तक हमारे सेल्स का कन्वर्जन बहुत बेहतर नहीं होगा। इसीलिए सेल्स सपोर्ट सिस्टम डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए ज़रूरी है ठीक तरीके से रिक्रूटमेंट हो और उस रिक्रूटमेंट के माध्यम से ये एक्सपर्टीज उन लोगों के अंदर होनी चाहिए और ट्रेनिंग जो भी हो वो प्रॉपरली रिकॉर्ड हो। Next, sale conversion system. देखिए, आप बहुत पैसा मार्केटिंग पर खर्च करते हैं, बहुत अधिक मार्केटिंग पर पैसा खर्च करने के बाद हमारे पास चुनिंदा लीड्स आती हैं और अगर लीड्स को सही तरीके से फिल्टर ना किया जाए, फॉलो अप ना किया जाए, तो कहीं ना कहीं लीकेज ऑफ बिजनेस भी हो जाती है। मतलब एक कहते हैं ना वो जैसे पल्स पोलियो अभियान था, एक भी बच्चा छूटा तो सुरक्षा चक्र टूटा, ठीक उस तरह से एक भी लीड पर ठीक तरीके से फॉलो अप नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं सेल्स का बहुत बड़ा वॉल्यूम हम मिस कर जाएंगे। उसके लिए करना क्या है, लीड प्रोस्पेक्टिंग प्रोसेस होना चाहिए कि जब हम कंज्यूमर से बात करें तो हम प्रोस्पेक्टिंग कर पाएं कि ये वो व्यक्ति है जिसको किसी प्रोडक्ट की डिजायर है, ये वो व्यक्ति है जिसको प्रोडक्ट की अभी नीड अभी नहीं है, और ये जो व्यक्ति है जिसको अर्जेंसी है, और ये जो व्यक्ति है इसके पास लंबा समय है उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। तो उसके लिए जरूरी क्या है, लीड की ठीक तरीके से प्रोस्पेक्टिंग हो। लीड क्वालिफिकेशन, कि आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं ना, क्या वो उस प्रोडक्ट उसकी सर्विसेज को लेने के लिए क्वालिफाइड भी है, क्वालिफाइड इन द सेंस कि उस व्यक्ति को क्या उस तरह के प्रोडक्ट की सच में जरूरत है, जरूरत है तो उसको समझना, समझने के बाद उसको सही तरीके से प्रोडक्ट ऑफर करना, तो लीड क्वालिफाई होनी चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट जो है वो क्या है, सेल्स रिक्वायरमेंट्स। अगर हम सेल किसी व्यक्ति को करना चाहते हैं तो उससे पहले हमें यह समझना होगा कि क्या हमारे पास उस तरह के प्रोडक्ट्स हैं जिस तरह का प्रोडक्ट अपना कंज्यूमर डिमांड कर रहा है। तो सेल्स की रिक्वायरमेंट्स को समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कस्टमर रिक्वायरमेंट एंड अंडरस्टैंडिंग, आपने ये समझ लिया कि वो प्रोडक्ट हमारे पास है या नहीं, अब ये भी समझना है कि कस्टमर की क्या रिक्वायरमेंट है, और हम उसको जब ठीक तरीके से समझ पाएंगे तभी हम कस्टमर के आए हुए ऑब्जेक्शंस को मैनेज कर पाएंगे। अब क्लाइंट जब आपसे प्रोडक्ट लेना चाहता है ना, तो बहुत सारे उसके माइंड में ऑब्स्टेकल होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, क्वेरीज होती हैं, है ना, बहुत सारे ऑब्जेक्शंस होते हैं। उन ऑब्जेक्शंस को रिजॉल्व करने वाला व्यक्ति ही बेहतर सेल्समैन बन सकता है। मतलब उसको technical, non technical, financial benefits, सारी इंफॉर्मेशन प्रोडक्ट से रिलेटेड उनके पास होनी चाहिए। अब सही तरीके से अगर आपने उनके क्वेश्चन हैंडलिंग कर ली तो बात आती है सेल्स पिच। बहुत सारे लोग यहाँ कमजोर पड़ जाते हैं, प्रोडक्ट की डिटेलिंग पूरी कर देते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन पूरी दे देते हैं, कस्टमर के जो प्रॉब्लम है, क्वेरीज है, उनको हैंडल कर लेते हैं, लेकिन सेल्स पिच नहीं कर पाते।
क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि अब कस्टमर को जरूरत होगी तो हमें बताएगा। सेल्स की पिच करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, मतलब जैसे ही उसकी क्वेश्चन क्वेरीज खत्म हो तुरंत अपने प्रोडक्ट की ऑफर करना शुरू कर दें। उसके बाद नेगोशिएशन स्किल्स, ये एक बहुत बड़ी बेहतरीन स्किल्स है और खासकर ये स्किल्स लेडीज में और गर्ल्स में बहुत बेहतर होती है। क्यों? क्योंकि वो जानती हैं कि प्रोडक्ट को खरीदने में या प्रोडक्ट को बेचने में किस तरह से हम नेगोशिएशंस क्लाइंट करते हैं या हम कर सकते हैं। तो नेगोशिएशन स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, क्योंकि बायर उस प्रोडक्ट को लेना चाहता है और सप्लायर बेचना चाहता है, लेकिन बायर कुछ डिस्काउंट मांगता है और सप्लायर कुछ और डिस्काउंट ऑफर करता है। तो बीच में नेगोशिएशन करने के लिए वो स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए कि ठीक तरीके से डील को क्लोज कर सकें। उसके बाद क्लोजिंग प्रोसेस, आपने नेगोशिएशन कर लिया, तुरंत अपनी सेल्स को क्लोज करें और साइनिंग अमाउंट लेकर डील को आगे बढ़ाएं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि आप जितनी भी मार्केटिंग करते हैं उस मार्केटिंग का उद्देश्य सेल्स लीड जनरेट होता है और सही तरीके से स्टाफ को अपॉइंट करने के बाद, ट्रेंड करने के बाद लीड का कन्वर्जन बेहतर आना चाहिए, उसके लिए जरूरी है ये सारे स्टेप्स। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, सेल्स मैनेजमेंट सिस्टम। आपने सेल्स की टीम को अच्छे से डेवलप कर लिया, आपने सेल्स कन्वर्जन के लिए उनको ट्रेन कर लिया और सेल्स के कन्वर्जन पर वो काम भी कर रहे हैं, लेकिन अगर हम ठीक तरीके से सेल्स की लीड को मैनेज नहीं करेंगे तो भी एक बहुत बड़ी लीकेज हो जाने वाली बिजनेस में। हमें करना क्या है, सेल्स प्लानिंग प्रोसेस, कि हम किसी कस्टमर को, किसी भी लीड को फॉलो करते हैं तो कितने स्टेप से होते हुए गुजरते हैं। उसके बाद वीकली प्लानिंग कि भाई हर हफ्ते हमने चेक किया कि फर्स्ट वीक में हमारे पास हंड्रेड लीड थी, उसमें से टेन कन्वर्जन हो गई, तो बाकी बची नाइन्टी, इसका क्या होना है। सेकंड वीक में हमारे पास हंड्रेड नई लीड थी, उनमें से बीस कन्वर्ट हो गई, बाकी बची अस्सी प्लस नब्बे पिछली लीड भी है, इन पर क्या काम करना है। थर्ड वीक में हमारे पास सौ लीड थी, अब हमने उसमें से तीस लीड को कंप्लीट कर लिया, सत्तर बची हैं, सत्तर ये प्लस अस्सी वाली पिछली प्लस नब्बे उससे पिछली, इन लीड को कैसे फॉलो करना है। तो फॉलोअप की स्ट्रेटेजी की पूरी प्लानिंग करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। एरिया एंड लोकेशन डिफाइन करना ये भी इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है कि सेल्स के लिए ना सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं वो अलग अलग एरियाज में जाके करते हैं, कई बार क्लैश ना हो जाए, एक ही मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव एक एरिया में गया, सेल्स एग्जीक्यूटिव एक एरिया में गया और वहां उनका क्लैश हो जाता है आपस में, या प्राइस को लेकर वॉर हो जाता है, या क्वालिटी और सर्विसेज को लेकर होता है, कमिटमेंट को लेकर हो जाता है। तो यहाँ क्या करना है, हमें एरिया और लोकेशन की पोजीशनिंग करनी है, प्रोडक्ट और सर्विसेज क्या ऑफर कर रहे हैं उसकी पूरी डिटेलिंग करनी है, सेल्स की एक्टिविटी में कितनी सेल्स हमारी हो रही है उसको मेजर करना है, और सेल्स मॉनिटरिंग प्रोसेस डिजाइन करना है ताकि हम वीकली देख पाएं कि कितनी लीड्स में से कितनी सेल्स कन्वर्जन की ओर जा रही हैं। और डेली मीटिंग रिव्यू हमें ज़रूर लेना है कि हमारे सेल्स टीम ने आज कितना सेल किया, कल कितना सेल किया, परसों कितना सेल किया, और उसका एनालिसिस करना है कि कौन से कारण है इसकी सेल जिसकी वजह से सेल बढ़ रही है ताकि हम उसको और बेहतर करें, कौन से कारण है जिनकी वजह से सेल घट रही है ताकि हम उसको रीडिज़ाइन करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा सेल्स मैनेजमेंट को लेकर। तो ये अगर हम ठीक तरीके से समझ जाएं कि हमें ये तीन बातें अपने बिजनेस में ठीक तरीके से फॉलो करनी है तो हम बहुत आसानी से अपने सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। और सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाने का मतलब ही होता है बिजनेस की ग्रोथ होना, क्योंकि दुनिया का हर बिजनेस जिस मेन चीज पर टिका हुआ है वो मेन चीज क्या है? सेल। आपका बेहतर प्रोडक्ट अगर बिकेगा ही नहीं तो उसके बेहतर होने का कोई फायदा नहीं है। करना क्या है? सेल सपोर्ट सिस्टम डेवलप करना है, बेस्ट टीम, बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट ट्रेनिंग, बेस्ट एबिलिटी के साथ लोगों को डिफाइन करना है। उसके बाद सेल्स कन्वर्जन, इस पर हमें काम करना है, और सेल्स मैनेजमेंट, इस पर काम करना है। अगर हम इन तीन स्टेप्स पर काम करते हैं तो आसानी से सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन बन सके, इसीलिए अपने बिजनेस टाइम से ना कुछ एक्स्ट्रा टाइम निकालकर मैं आप लोगों के लिए वो सीक्रेट फार्मूलाज लेकर आता हूं जो फार्मूलाज मैं मेरी कंपनी में इंप्लीमेंट करके एक स्मॉल स्केल फर्म से मेटास ओवरसीज लिमिटेड तक पहुंचा। बहुत दुर्भाग्यवश ये देखा गया है कि बहुत कम ऐसे स्पीकर्स हैं या बिजनेस कोचेज हैं जो खुद प्रैक्टिकल बिजनेस कर रहे हैं। जब तक हम प्रैक्टिकल बिजनेस नहीं करेंगे ना, तब तक हम किसी भी ऑडियंस को प्रैक्टिकली ठीक तरीके से गाइड भी नहीं कर पाएंगे। तो मैं केवल उन्हीं विषयों पर बात करता हूं जो मैं अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करता हूं। इसके अलावा आपके मन में सेल्स से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, बिजनेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, तो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।